आओ मिलकर एक नया इतिहास रचाएंगे परलिकर इस देश को पछल बनाएंगे चूत चूत चाड़ फूक मिलकर हटाएंगे चात पात आओ मजे भेत रचाएंगे रुगे हुए हर चक्र को फिर से चलाएंगे आओ मिलकर एक नया इतिहास रचाएंगे परलिकर इस देश को पछल बनाएंगे आओ खुद अपनी महनत से रोजी कमाएंगे देश के हर को फोका जुश कहलाएंगे जग में सबसे प्यारा हिंदुस्ता बनाएंगे हिंदुस्ता बनाएंगे आओ मिलकर एक नया इतिहास रचाएंगे परलिकर इस देश को साक्षर बनाएंगे प्राउड शिक्षा कारिक्रम में प्रेरक एक महत्वपून कड़ी है देखें कि प्रेरक अपने आपको अपने इस काम से कहां तक जोड़ पाता है और कहां पर भटक जाता है आप इस बात पर चर्चा करें कि दिखाए गए किन धंगों को आप अपनाएंगे और किन को नहीं आप लोगन का कोनो तकलिफ हो वह के लिया माजिए वह तो रहाए जगड़ा कि कोनो बात पहाई नहीं अरे रहें प्रधान जी से पहाई दो राम राम बहिया काईसे आए अर प्रधान जी प्रेरक के पत पर मेरा चैन हुआ है मैं आपके गवाँ में प्रवड शिषा केंडर चलाने के लिए यह तो बहुत नहीं काम कियो भई आप प्रधान जी एक चीज़ बताईए आपके गवाँ में कितने स्कूल है इसकूल तो यह कह है वह बच्चों का कच्छा पांस तक उमा मेरा काल चालिस बच्चाल बच्चे पड़ा थी बस बस और अस्पताल है अस्पताल तो एक को नहीं है बैंक हाँ बैंक तो अब है कुछे दिन पहले एक खुला है अच्छा अप प्रदान जी एक चीज़ और बताईये अब पीने के पानी के क्या वेष्ता है यह से ऊपर चाही तो घूंपकाप माले चलक्ति जहां वीडियो साहब और एडियो साहब से आपकी मुलापाइद कराएदेव की साधी जानकारी आपका मिल जाएगे तो आप ऐसा करिये प्रधान जी कि अपने सारे गावालों से पूछ करके अगले हफते एक मीटिंग बुला ले में अब बिल्कुल साही ताकि हम उसमें सारी बातों पर विचार कर लिए अब बहुत अच्छी बात कर लिए तो कहा है पंचो अगले सोंवार का रख लिया जाए काओ यही बैठा तो तौन समय रखा जाए अब समय आप इन्नों से बात कर लिजिए और इनकी सुविधाम सार रख प्रदान जी हम चलते हैं शाम को 6-7 के बीच आजाएंगे बहुत अच्छा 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 ही कि लेटा अच्छा अच्छा श Bluetooth क्या थी आखा अच्छा तो आप पान समय कोुण कई सबंसे हैं ह्धे JJ ka kepada लंई वैट ऐसे तमारे वियर्टिक हाय तुंटेश्य कर घ्लाप में कितना गर्मद काण पानिय इसमें डहाओं कि अनौकत अच्छ except हुआ तक तक तम्हारे गाुंमें कोने नहीं नहीं के मानिम धिर्क अनुए पर ट्रप कि अच्वाद है। जृप करें दीचाएं, बांते हृज़ा। यृज़ा नहीं लेए। लेखो दीचाएं कि अचीत नीज़ा। कि अच्वाद दौक कि अमेट नहीं वीटें जल्दी करके घर आयू, बाबु का बचार जायका है अच्छा, तुम चलो हम आई था ठीक है और हाँ, कोठे पर से अंगउच्छा उठाय लिये रहाँ हाँ, उठाय लिये कि इबादी रखती हो, भरत नहीं गोगा और कोई काऊं नहींगा नहीं अच्छा, हम जा रहे हैं भरत नहींगे अच्छा, और जल्दी आईगे अच्छा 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 अरे भीया, इका कर रहे हो अब देखो तुम्रे बदन का सारा गंदा पानी कुमें मजा रहा है अरे साहिब, या गाव मा सब देने है इतना नहात अरे भीया, पिया का पानी है, कहें गंदा कर रहे हो प्रेरक द्वारा पंचों, लड़के और कुएं पर हुई बाचीत के धंग पर चर्चा कीजिए कमला जी नमस्कार मेरा नाम तुभुदेयाल है मैं आपके गाउं में प्रॉड शिशा केंच चलाने आया हूँ अच्छा एक बात बतानी के महरवानी करेंगे आप आपके स्कूल में कुल कितने बच्चे पढ़ते हैं हमारे स्कूल में 40-45 बच्चे हैं आच्छा 40-45 क्या गाउं के सभी घरों के बच्चे आजाते हैं पढ़ने के लिए करीपरी सभी घरों से बच्चे आते हैं लेकिन मुझे तो ऐसा नहीं लगता है कि गाउं के पुरे बच्चे आप आते हों के पढ़ने के लिए आप ठीक कह रहे हैं हो सकता है मैं कुछ घरों से ना आते हूं लेकिन क्या आपने इसका कारण जानने की कोशिश की है ऐसा क्यूं है अब घर वाले माबाप नहीं पढ़े लिखे हैं बच्चों को अपने काम पे लगा लेते हैं अच्छा अच्छा वैसे आपको गाउंवालों का पुरा-पुरा सहयोग मिल रहा है सहयोग तो करीब पुरा-पुरा मिलता है अगर उनसे काईदे से पेस आया जाए अब यह गाउंवालों को प्रदान करते हैं विकास के लिए यह बात है जिसे वह आई-आई-डी-प यूजना जो चल लही है उसके अंतरगत जीतना ज्यादा ज्यादा गाउंवालों को फायदा कराया जा सकता है वह उनको कराया जा रहा है उननत वीज वगर दिल्वार हैं अब उनत बीज जिसको जरूरत पड़ती है तो उसको दिलवार देते हैं उसके लावा जिसे कुछ लोग पशुपालन करना चाहते हैं, सुवर है, भैसी है, बैल ओल पालते हैं, तो उसके लिए भी उनको जो है, अनुदानों गरा दिलबा दिया गया है, सबकार्त पंदान को देती हैं, बहुत खुश हुई जानकर, अच्छा भीया, नमस्कार. बच्चे किन बजहों से स्कूल नहीं जा पाते हैं, इसकी सूची बनाईए, ग्राम सेवक से प्रेरक ने कौन सी जानकारी मांगी और क्यूं, ग्राम सेवक के अलावा प्रेरक और किन कर्मचारियों से मिल सकते थे? पूलते हाँ, तो बच्वार क्या है, ग्राम सेवक जानकर, यूरी मिल आप नहीं जांगा। क्या बात थे भूलो नहीं, क्या बात बोलो ना मुझे बताओ तो सीता बहन जब तक तुम बताओगी नहीं मुझे कैसे मालूम होगा और मैं तब तक तुम्हारी मदद नहीं कर पाऊंगा बताओ ना देखो डरो मत मैं हूँ तुम्हारे साथ बोलो बोलो बहन अब का बताओ भाईया मारे मारे महाजन से लिखत पड़त नहीं कीति क्या अगर पढ़ा हो तो तो हमारी इकती का है हो माहा जनम उठा लगवाई के हमका धोका देदी तुछ ये परस है जी मैं हमार घर वाला चात रहा है मैं जैने कौन जनम का बद्ला ले रहा है बगवाल उपर से दूर्दे बिटीवा है जी चाहते संक्या काई के मर जाई नहीं सिता बैन ऐसा मत कहो हम तुम्हें लेकभाल के पास ले चलेंगे अगर इस दरुवत पर हम तो बड़े रध कारियों से मिलेंगे तुम्हें तुम्हारा हत्त जरूर दिलवाएंगे ऑव बैन चलो हम लोग प्रधान जी के पास चलते हैं चलो बिट्ये कि अपर से घर्मा चार चार लर्क्या खाय का तो कुछ है नहीं घर्मा उच सरकार जो बीज दीस रहा है वही बीज बनाए खिला दियन उगा खाय के लर्का सब उल्टी करन लगे अब देखो पहली बात तो ही कि देवी पर को कुछ नहीं होता है अब तुम्रे खेती करे में कौनों कमी रह गई होई इसले फसल अच्छी नहीं भई और दूसरी बात ही सरकार जोन बीज तुमका बोवे के लिए इसे जानत हो उस बीज की सुरच्छा के लिए उसमें दवाई जैसा कि आप सब लोगन का मालूम है कि हमरे प्रेर्यक भाईया इस गाउमा आप लोगों के पढ़ाए खातिर एक केंद खोले आएं अच्छा नहीं हो इक अलावा आप लोग की का का जर्वते हैं वह जर्वते कैसे पूरी हुई है वहू का उपाय बताई हैं किसी का कौनों दिक्कत हो कौनों परेसानी हो वो कैसे दूर की जा सकत है वहू के बारे में हमरे प्रेरक भाईया अवे आप से कुछ बात करी हैं तो प्रेरक भाईया भाईयों वह नो राम राम मैं भी आप लोगों की तरह आप लोगों की बीच का एक आप में से बहुत से लोग तो मुझ कर इन समस्याह opens प्यूर कर सकते हैं आप अम स्ट्राव में सबसे बढ़ी समस्या फिने की पानी के अब आप लोग जिस के का पानी पीते हैं उसी क्यूंअ की इतना है नहिं आ्क लोग जिस बाल्टी से जानवरों को पानि पीलाते हैं उस बाल्टी के साफ किये हुए उससे पीने का पानि भरते हैं अब इससे क्या होता है कि गंदा पानी पीने से आप Especially time से आप लोग अब हमारे महिकु भाईया को देखो ये विचारे अनपड़ा है इस साल इनकी पूरी खेती बरबाद हो गए अच्छी फसल नहीं हुई साथ ही दोनों बेटे काल के शिकार हो गए अब ये विचारे अगर पढ़े लिखे होते तो बच्चों का इलाज सही तरीके स्करवाज़ किसी अच्छे डाक्टर दिखाते अच्छे अस्पतार में लेजाते लेकिन नहीं कर पाया अब देखो ना ये हमरी सीता बहन है अब अगर ये विचारी पढ़े लिखी होती तो इन्हें कोई गुद्धु नी बना सकता भाईया आज अगर हम पढ़े लिखाय होते तो हमारी कि दूर्दसा ना होती जमीदार हमार खेत माकान नाय अड़कर ले हम अपनी बिट्या की साथ इतरह नाय परेशान हो रहे होते लेकिन अभी वी वक्त है घबराने की कोई बात नहीं अब मैं आ गया हूं आप सब लोग मेरे केंदर पर आएं पढ़ें और लिखें मैं आपक किस तरह की सुधाय मिल सकती है किस चीजों के लिए अनुदान मिलता है रिन कैसे प्राप्त होता है यह सारी बातें आपको बताओंगा साथ ही समय समय पर अच्छी खेती करने वालों को विशेशक्यों को बुलवा कर उनसे वी वारता करवाऊंगा आप जान सकेंगे कि आप साथ जुड़ जाएं मैं वादा करता हूं कि अब आप लोग अंधकार में नहीं भठते हैं नया उजाला आपकी राह देखा है ग्राम सभा की मीटिंग बुलाने का क्या मतलब था? जिस मतलब से मीटिंग बुलाई गई क्या वा पूरा हो पाया? यदि हाँ तो कैसे? यदि नहीं तो क्यूं? यदि लोगों की जगहें पर आप खुद होते तो प्रेरख के साथ आपका बरताओ कैसा होगा? यदि आप खुद प्रेरख होते तो लोगों का विश्वास जीतने के लिए किस प्रकार का बरताओ करते? तुल्हान जी, गाउं में केंदर चलाने के लिए कोई कमरा दिलवाई है न? अरे प्रभू जी, अब आप तो जनते ही हैं कि आज कल हम कितना ब्यस्त हैं? हाँ, सो तो है. हमरे पाय अत्ता टाइम नहीं ना कि हम आपका लईके गाउं मा घुमाई और कमरा दिलाई. आप तो खुदै सच्छम हो, आप गाउं वालन से बात कर लिए और आपका अगर यहाँ जगह है तो आपका जरू मिली. नहीं ने प्रधान जी, इसा आप न कहें. बिना आपके सहयोग से कुई ची संभव कैसे है? हाँ, सहयोग हमारा लिया जाता रहा पहले, लेकिन अब तो समय आप तो हमरी गाउमा का जरूद. प्रधान जी, यह बात है, लगता आप बुरा मान का बुरा माने की कोई बात नहीं? नहीं प्रधान जी, अगर फिर भी अगर आपको बुरा लगा है तो मैं इसके लिए च्वाँ चाहूंगा. अब यू बात नहीं का, आप भड़े हो, हम से आप माफी कैसी छोटी-छोटी बात कर रहे हो आप, माफी कहनों बात नहीं, लेकिन हमरे दिल मा भी थोड़ी चोट लाग गई. बिना आपके सहयोग से कुछ संभा नहीं, आए चली गाउन चली. अरे आप तो मजबूर घर्दी हो, तो जरूर चला बापके साथ. आए च जानो. आओ. अब देखें अदेदी, इस गाउन में बहुत सारी समस्या हैं. और समझ में नहीं आता है कि प्रात्मित्ता किसको दो. देखें न, जैसे स्वास्त की समस्या... आप ठीक कह रहे हैं. स्वास्त की समस्या को समझने से पहले हमें उसके कारणों को जानना पड़ेगा. आपको याद है न, उस दिन कैसे लोग कुए पर नहा रहे थे, गंदे कपड़े धो रहे थे, और वही गंदा पानी कुए के अंदर जा रहा था. और जब वो पानी भर कह रहे हैं. पीने का गंदा पानी और ये गंदगी ही गाउ में बिमारी फैलने का कारण है. हाँ, स्वास्त की समस्या को लेकर आप कई प्रकार की समस्या को एक साथ हल कर सकते हैं. उनको जब साफ पानी के महत्व का पता लग जाएगा, तो वे स्वास्त के प्रति स्वयम जागरूख हो जाएंगे. हाँ, दिदी, ठीक है. अब मैं इसी तरह गावा लोग समझाओगा. हाँ, आपका अपनी बात समझाने का धंग बहुत सरल होना चाहिए. याद है आपको, उस दिन ग्राम सभा में आपनी क्या कहा था? मैं आ गया हूँ, मैं सारी समस्याओं का हल कर दूँगा. जानते हैं इ याद रखें, भ्रमन करना और ध्यान से देखना, सवाल पूछना और उत्तर सुनना, लोगों के विचारों को आदर देना, खुद को बड़पन दर्शाने वाली बातें न कहना, लोगों को बोलनी के लिए उत्साहित करना, लोगों की मदद करना कि समस्याओं का हल खुद निकालें हुआ है।